कहिए कैसे हैं आप? हम अक्सर बात करते मिल जाते हैं कि समाज में बहुत टफ टाइम चल रहा है, हर तरफ बुराई, नेगेटिविटी, लड़ाई झगड़ा, रोष, निराशा, गुस्सा, हर तरफ यही भरा पड़ा है। ऐसे में बच्चों को अच्छा बच्चा कैसे बनाएं, ऐसे में बच्चों को अच्छा इंसान कैसे बनाएं? तो बच्चों को अच्छा कैसे बनाएं ऐसे माहौल में, ये बात कहने से पहले ना मैं एक बात आपको बताती हूँ जो कल मैंने देखा। हुआ क्या कि कल शाम को घर के सामने से एक 10-12 साल का बच्चा जा रहा था और उसकी मम्मी जा रही थी। आपस में बात करते हुए जा रहे थे। वो ये कह रहा था बच्चा अपनी मम्मी को कि मैं चीटिंग कर रहा था तो एकदम से मॉनिटर आया, उसने मेरी कॉपी छीन ली और मैम को दे दी। तो मम्मी का क्या रिएक्शन था, मम्मी कहते वो तो पागल है, बिल्कुल पागल, ना तो खुद चीटिंग करता है ना दूसरों को करने देता है। और बात करते करते वो आगे चले गए। अब बताइए, अब पेरेंट्स ही अगर इस तरह की बातें करेंगे, इस तरह से बच्चों को बढ़ावा देंगे तो बच्चों की नींव कैसे मजबूत बनेगी? और बच्चों की अगर नींव ही मजबूत नहीं बनी तो वो अच्छे इंसान कैसे बनेंगे? हम हमेशा ये बोलते हैं समाज में ये हो रहा है, समाज में वो हो रहा है, हम अपने अंदर क्यों नहीं झांक के देखते? अपने परिवार से पहल क्यों नहीं करते? अपने आप से पहल क्यों नहीं करते हम अच्छा बनाने की? तो इसके लिए क्या करें? देखिए, हम सभी चाहते हैं, बिल्कुल सभी चाहते हैं कि बच्चे अच्छे बने, मतलब हर हर बात पे गुस्सा, भड़क जाना, नाराज़ हो जाना, ये सब आजकल बहुत ज़्यादा हो गया। तो बच्चों को अच्छा कैसे बनाएं? बात घूम फिर के यही आती है कि अच्छा कैसे बनाएं। इसके लिए सबसे पहले और सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि पेरेंट्स अच्छे बने, पेरेंट्स रोल मॉडल बने, पेरेंट्स बच्चों को दिखाएं, खुद करके दिखाएं। मतलब कि खुद लड़ाई झगड़ा, खुद गाली गलौज, इस तरह की चीज़ें, और बच्चों को गलत काम के लिए एनकरेज ना करें। जैसे कि वो मदर कर रही थी, बड़े आराम से बोल रही थी कि वो तो ना तो खुद करता ना दूसरों को करने देता है। तो हम बच्चे को, अगर हम अच्छा बच्चा वाकई में, देखिए पहला स्कूल होता है घर, और अगर पेरेंट्स की तरफ से बच्चों को अच्छी शिक्षा मिलेगी ना तो वो अच्छे बनेंगे बड़े होके। तो ज़रूरत इस बात की है कि सबसे पहले तो पेरेंट्स खुद को सुधारें, खुद अच्छे बने और फिर बच्चों में अच्छे संस्कार दें, अच्छी बातें सिखाएं। फिर बात आती है कि बच्चे को ग्रेटिट्यूड का एटीट्यूड दें, यानी कि बच्चे को रिस्पेक्ट करना सिखाएं, बच्चे को बात बात पे थैंकफुल होना सिखाएं। देखिए, बच्चा दो जगह ज़्यादा रहता है, एक तो घर, एक स्कूल। स्कूल घर, ये दो जगह इसका बहुत ज़्यादा रहता है। तो अगर वो स्कूल आया हुआ है तो वो टीचर की रिस्पेक्ट करता ही है, करता ही है, प्रिंसिपल की रिस्पेक्ट करता ही है, वो तो करेगा ही करेगा। पर स्कूल में और भी लोग हैं, जैसे मान लीजिए चौकीदारी है, गेट कीपर है, जैसे मान लीजिए कोई माली है, कोई पीएन है, उससे भी उतने ही रिस्पेक्ट से बात करे, उतना ही उसको आदर मान दे, सम्मान दे। और यही बात कि जब वो घर पे आता है, घर पे मान लीजिए काम वाली बाई है, तो उससे भी आराम से बात करे, ऐसे तू तड़ाक करके नहीं, गुस्से में नहीं कि ये तो नौकर है, ये क्या है।
तो ये चीज़ें बच्चों को डालनी चाहिए, बच्चों को सिखानी चाहिए कि सभी से ही रिस्पेक्टफुली बोलना है, सभी से ही प्यार से बोलना है, सबको आदर मान देना है, सबका आत्मसम्मान होता है। फिर बात आती है कि बच्चों को मौका दें। मौका कैसे दें कि बच्चों को एक बार फ्री छोड़ें, उनको देखें कि वो किस तरह से ट्रीट करते हैं। जैसे मान लीजिए एक छोटा बच्चा है, थर्ड फोर्थ क्लास में है, उसका एक दोस्त है और वो कुछ दिन से स्कूल नहीं गया और उसका होमवर्क पेंडिंग है, तो वो पूछने आया कि मेरे को होमवर्क बता दो क्या क्या है। तो आपका बच्चा किस तरह से उसकी हेल्प करता है, कैसे उसको बताता है, मतलब क्या उसको मना कर देता है, नहीं नहीं मैं भी नहीं गया था, मुझे नहीं पता, किसी और से पूछ ले, या बढ़ चढ़ कर आगे आता है। तो ये चीज़ सिखानी चाहिए कि उसकी हेल्प करे। अगर कोई प्रॉब्लम में है या उसको नहीं समझ आ रहा तो उसकी हेल्प करे। इसी के साथ साथ बच्चों को एम्पैथी के बारे में भी बताना चाहिए। एम्पैथी होता है जैसे कि समान अनुभूति भी, जैसे मुझे फीलिंग होती है ऐसे दूसरे को भी होती है। जैसे किसी ने मुझे गुस्सा किया और मेरा मूड ख़राब हो गया, मैं रोने लग गया और मैंने उसको उल्टा मारा, तो दूसरे के साथ भी यही फीलिंग होती है, दूसरे को भी दर्द होता है, जैसे मुझे दर्द होता है ऐसे दूसरे को भी दर्द होता है, समान अनुभूति होती है। इसलिए जैसा अगर हमें कोई चीज़ अच्छी नहीं लग रही तो वो चीज़ हमें दूसरे के साथ नहीं करनी चाहिए। ये चीज़ बच्चों को सिखाते रहनी चाहिए। और अगर बच्चा मिसबिहेव करता है, बहुत बार होता है, बहुत बच्चा रूडली बोलता है, बदतमीज़ी से बात कर रहा है, तो उसको इमीडिएटली समझाना चाहिए कि नहीं, ऐसे नहीं करना। बच्चा हाथ उठाता है, अपने छोटे भाई बहन पे हाथ उठाता है, या फिर कई बार होता है अपने स्कूल में ही लड़ाया, बाल खींच लिया, किसी को धक्का दे दिया, तो बच्चे को इमीडिएटली बताइए कि ये अच्छी आदत नहीं है, ये सही नहीं कर रहे आप, ये चीज़ बिल्कुल गलत है, ऐसा नहीं करेंगे आप। एक घर का नियम, कायदा, कानून होना चाहिए कि इस तरह से अगर आप हाथ उठाओगे तो ये बिल्कुल सहन नहीं होगा, और अपने भाई या बहन का समान रूप से आदर करना है, रिस्पेक्ट देना है, उनको प्यार करना है। पर जहाँ तक लड़ाई झगड़े की बात हो, हाथ उठाना हो, ये बिल्कुल भी नहीं चलेगा। क्लियरली बोल दीजिए और कुछ पनिशमेंट्स रख दीजिए। पनिशमेंट्स भी इस तरह की हो, जैसे मान लीजिए उसको कोई काम नहीं पसंद, वैसे इस बारे में मैंने वीडियो ही बनाई हुई है, उसका लिंक भी मैं नीचे दूंगी। अलग अलग तरह की पनिशमेंट्स होती है, उसमें क्या कीजिए कि जैसे कि हमने एक जार बना दिया, उसमें कुछ एक स्लिप्स डाल रखी है और बच्चों से पूछ गई कि बच्चों को क्या चीज़ करनी अच्छी नहीं लगती, वो उसमें डाल दी। और जब बच्चे ने कोई गलत काम किया तो निकाल लो आप स्लिप, स्लिप निकालो और जो आया वो करो। अब जो अच्छा नहीं लगता, मान लो मार्केट से सब्जी लेके आना है, कई बार बच्चों को ये अच्छा नहीं लगता, फिर खाने को खाना सर्व कराना है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो उन्होंने अपने ही हिसाब से लिख के रखी हैं, कभी अच्छे मूड में लिख के रखी हुई हैं, तो वो डालते रहो कि अब आप ये करो, इसमें से एक स्लिप निकालो और जो इस स्लिप में आएगा वो करोगे आप।
बच्चे जब मिसबिहेव करें तो उनको इमीडिएटली समझाना चाहिए। ये नहीं कि चलो कल देख लेंगे, परसों देख लेंगे, आज उनकी बात मान लेते हैं। मिसबिहेव कर रहे हैं तो इमीडिएटली रिएक्ट करना चाहिए और उनको समझाना चाहिए। इस बारे में तो हम स्कूल में भी बात कर सकते हैं कि देखिए बच्चे की कंपनी क्या है, बच्चा किसके साथ रहता है। टीचर को बोल सकते हैं कि आप ध्यान रखिए कि ये अच्छी कंपनी में रहे और जहाँ ये इसकी संगत गलत होती है तो हमें तुरंत बताया जाए। और अगर घर पे है तो बच्चों को अलग-अलग तरीके से भी आ, मतलब एक अच्छा इंसान कैसे बना सकते हैं। जैसे मान लीजिए घर में पालतू रख लिया, पालतू कोई भी डॉग पेट रख लिया अपना, तो उससे भी बहुत फ़र्क पड़ता है। बच्चा उसके साथ खेलता है, उसका ख्याल रखता है, उसके खाने पीने का ख्याल रखता है, तो बहुत फ़र्क पड़ता है। या फिर आ, मतलब उसको एक काम दे दिया कि आपने प्लांट्स को पानी देना है, ये हर रोज़ आपने देना है, इनको सूखने नहीं देना। या फिर जो चिड़िया के लिए पानी रखना है। बहुत दस तरह की चीज़ें हैं जिनमें हम बच्चों को इन्वॉल्व कर सकते हैं कि आप करिए। उससे क्या होता है कि एक तरह की ना फीलिंग आती है, मतलब जैसे होता है ना कि हमारा काइंड हार्ट है, एक बहुत दयालु दिल है, इस तरह की फीलिंग आती है। फिर आ, हम एक चीज़ और भी कर सकते हैं कि हमारे देश में या दुनिया में जो भी अच्छे अच्छे लोग हुए हैं, उनका बचपन कैसा था, वो कितने संस्कारी थे और बचपन में चलो शरारती थे तो आज कितना नाम है, पूरी दुनिया उनको जानती है, उनके एग्जाम्पल्स देना, उनकी जीवनी बच्चों को बताना कि बचपन में एक बार जैसे होता है ना कि ये भी बहुत झूठ बोला था इन्होंने, पर इनको जब समझाया तो इनको समझ आया। इस तरह के एग्जाम्पल्स देके बजाय बच्चों को मोटिवेट करें कि हाँ हाँ तुम चलो नकल करके आना, कोई दिक्कत नहीं है, तुम हम तुम्हारी सिफारिश कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। बच्चों खुद भी लगाम रखनी चाहिए पेरेंट्स को अपने ऊपर, और बच्चों को तो कभी भी चीटिंग और गलत काम, लड़ाई, मार धाड़, झगड़े के लिए कभी भी एनकरेज नहीं करना चाहिए। बच्चों को समझाना चाहिए कि ये चीज़ें अच्छी नहीं है, इस तरह से आपने नहीं करना। और उसके लिए ये जो एग्जाम्पल्स हैं या हमारे आज की दुनिया के भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, आज के समय के बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, वो देने चाहिए ताकि बच्चों को सबक मिले। मतलब अच्छा अच्छा साहित्य उनको पढ़ाएं, अच्छे अच्छे लोगों के बारे में बताएं, ताकि उनको लगे कि हाँ वो कर सकते थे तो इसका मतलब अच्छी चीज़ होती है ये। सच्चाई और ईमानदारी की राह पे चलना अच्छा ही होता है और हमें चलना ही चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। तो इस तरह के बच्चों में संस्कार डालने चाहिए। तो कुल मिला के पेरेंट्स को बच्चों को समय देना चाहिए, उनके साथ समय बिताना चाहिए और उनकी जो भी जिज्ञासाएं हैं उनको शांत करना चाहिए और कोशिश ये करनी चाहिए कि वो अच्छे बने, अच्छे, बहुत अच्छे इंसान बने, हमेशा हेल्पफुल रहे, दूसरों की मदद के लिए तत्पर रहें, आगे आएं, काइंड हार्टेड हो, दयालु दिल के हो।
वो कहते भी हैं ना वैसे कि माना बुरी है दुनिया, हर तरफ धोखा है, हम तो अच्छे बने, हम तो अच्छे बने, हमें किसने रोका है। तो बहुत ज़रूरत है कि हम दूसरों के ऊपर ब्लेम लगाने की बजाय कि समाज में ये हो रहा है, समाज में वो हो रहा है, हम अपने आप को सुधारने की कितनी कोशिश कर रहे हैं, हम अपने आप को अच्छा बनाने की कितनी कोशिश कर रहे हैं, इस चीज़ पर ध्यान देने की बहुत ज़रूरत है। तभी बदलाव आएगा समाज में। आप प्रण ले लीजिए कि मैंने अच्छे बनना है, तो देखिएगा आप हर एक कोई, हर एक कोई बजाय दूसरे को कहने के खुद अपनी ओर, अपनी ओर देखिए और बदलिए। और हो भी सकता है, कर भी सकते हैं। ये भी है कि एक दिन में नहीं आएगा, पर एक प्रक्रिया तो शुरू हो जाएगी। एक अच्छे समाज की हम कल्पना तो कर सकेंगे कि अब जो हमारी यंग जनरेशन आएगी वो अच्छी होगी, बहुत अच्छी होगी। तो आज तो मैं बस यही कहने आई थी, क्योंकि जब मैंने उस मदर को सुना ना, वो बोल रही है कि ये तो ऐसा ही है, खुद भी चीटिंग नहीं करता, दूसरों को भी नहीं करने देता, तो मुझे लगा कि पेरेंट्स की बहुत अहम भूमिका होती है इस काम में, बच्चों की परवरिश में, बच्चों को अच्छा इंसान बनाने में। तो पेरेंट्स को सबसे पहले सीखना चाहिए। वैसे आप बताइए, आप क्या सोचते हैं इस बारे में कि पेरेंट्स की क्या भूमिका होनी चाहिए, या आ, हाँ, और हम किस तरह से बच्चों को अच्छा इंसान बनाने के लिए प्रेरित कर सकते हैं? ज़रूर बताइएगा, आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। तो कल फिर मिलूंगी, तब तक स्माइल भी रखिए और पॉजिटिव रहिए और पॉजिटिव सोचिए। और हाँ, अगर आपने मेरा ये यूट्यूब वाला चैनल सब्सक्राइब कर लिया तो आपका बहुत बहुत और बहुत सारा धन्यवाद। नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, और सब्सक्राइब करने के साथ साथ ना इसमें जो एक बेल का बटन है ये भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करूं आपके पास नोटिफिकेशन या मैसेज आ जाए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसको भी आप शेयर कर लीजिएगा। ठीक, बाय।